हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेक टू माई चैनल स्वागता है आप सभी का मेरे सुपर लोग की चैनल में दोस्तो कैसे हो आप सभी आई होप आप सब अच्छे होंगे उमीद करते हैं आशा करते हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको बहुत ही खास लक्षणों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में तो दोस्तो चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर साइर में बेल आइकन बटन को प्रेस करें मेरी आने वाली pregnancy से related नई वीडियो का notification पाने के लिए गैस होता क्या है जब भी आप मा बनती है न और आपके अंदर एक जिग्यासा होती है यह जाने की कि हमारे एक बेटा होगा या बेटी होगी उस तो हर किसी के साथ होता है मेरे साथ भी यही था तो आप पड़े पड़े बस यही जिग्यासा करते रहते हैं यही देखते रहते हैं कि कोई कुछ बताता है आप उसको follow करने लगते हैं जैसे हमारे अक्सर बूड़ी बुजुर्ग मैला हैं दादी नानी हमें बताया करती थी आज पड़ोस से भी आप सुनते हैं तो आप वह करते हैं कि यह लड़का होने का हो सकता है यह लड़की होने का लक्षण हो सकता है इसको करके देखें तो दोस्तों ऐसे ही कुछ लक्षण हम आज आपको पताने बारे हैं और काफिया तक सही भी रहते हैं दोस्तों ऐसा नहीं है कि सही नहीं रहते हैं तो ऐसे हम आपको चा आई जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में दोस्तों अगर आपको आपकी जो हाथ हैं बहुत ज़दा रूखे से रहने लगे हैं और फटे फटे से रहने लगे हैं और काले पड़ गए हैं आपके हाथों की नस दिखने लग गई हैं तो यह एक बेबी बॉय होने की निश लगा है आप चर्वी सी आजाती हाथ पर मोटे हो गए तो दोस्तों ऐसा माना जाता है यह लड़की के टाइम पर यह लक्षण देखा जाता है दूसरे लक्षण की बात करते हैं दोस्तों अगर आपको आलस बहुत जादा आता है नीन बहुत जादा आती हैं कुछ पढ़ पूरे दिल सोते ही रहें तो आपको नीद से बहुत ज़्यादा प्यार हो गया तो ऐसा माना जाता है यह लड़की होने का लक्षण होता है इसके अपोजिट गाइस अगर आपको रात में आपकी नीद घुल जाती है और आप डिश्टप हो जाते हैं फिर भी आपको चिड़ अगर आपके नाकुझ जो हाथ पैर गये हैं वो आपके पीले पड़ने लगे हैं या तो बहुत ज़्यादा रहे हैं तो दोस्टव ऐसा माना जाता है कि यह बेटा होने की निसानी होती है इसके अपोजिट दोस्टव अगर आपके साथ ऐसा कुछ नहीं हो रहा है तो यह लड़की होने का लक्षन माना जाता है एक और लक्षन की बात करते हैं दोस्तों अगर आपको गी मैंसे बदबू आती है या तड़का लगाते उसमें से स्मेल आती है अफिनाईल पर्फ्यून नीन पॉलस वगेरा इनमेंसे बदबू आती है स्मेल अच्छी नहीं लगती है तो दोस्तो यह लड़का होने का साहिन माना जाता है लड़का होने पर यह सारी चीजें दिखाई देती हैं तो दोस्तो अगर आपको भी ऐसे लक्षर नजर आ रहे हैं तो आप भी समझ सकते हैं कान्फर्म कर सकते हैं कि आपकी जो आने वाली संतान है वो एक लड़का ही आईएगा ताकि हमें भी पता लगे कितने सही सावी हैं